नमस्ते छात्रों, आज हम Hindi का दसवां पाठ पढ़ने वाले हैं। पाठ का नाम है Gada Dhan. धन का मतलब होता है दौलत या संपत्ति। अभी मैं पाठ का वाचन करूंगी और समझाऊंगी। आपको ध्यानपूर्वक सुनना है और समझना है। स्टार्ट करते हैं। सुंदरपुर गांव में रामदीन नामक किसान रहता था। उसके चार बेटे थे। एक गांव था जिसका नाम था सुंदरपुर और वहाँ पर रामदीन नामक एक किसान रहता था। किसान मतलब बच्चों कृषक, फार्मर। उसके चार बेटे थे। कितने बेटे थे रामदीन के? चार। रामदीन स्वयं तो बहुत परिश्रमी था, पर उसके चारों बेटे बड़े आलसी थे। स्वयं मतलब खुद। जो रामदीन था वो बहुत ही परिश्रमी, परिश्रमी मतलब मेहनती, हार्डवर्किंग था। लेकिन उसके चार बेटे कैसे थे? उसके चार बेटे बहुत ही आलसी थे। आलसी मतलब लेजी, सुस्त। हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे। वह हर समय इधर उधर घूमना, गप्पे मारना ऐसे काम करते थे। रामदीन उनके इस अल्हड़पन से परेशान था, इसलिए रामदीन बेटों के इस अल्हड़पन से परेशान था। अल्हड़पन मतलब भोलेपन, इनोसेंट, और परेशान मतलब हैरान। उसे हमेशा बेटों के भविष्य की चिंता सताया करती थी। और रामदीन को अपने बेटों की भविष्य की मतलब अपने बेटों की फ्यूचर की चिंता उसको सताया करती थी। उसको बहुत टेंशन था। वह दिन रात यही सोचा करता कि बेटे अपना पेट कैसे पालेंगे। रामदीन दिन रात क्या सोचता था कि उनके बेटे भविष्य में उनका पेट कैसा भरेंगे, पेट कैसा पालेंगे। भविष्य मतलब फ्यूचर। एक रात वह इन्हीं विचारों में खोया था और एक रात में वो ऐसे ही विचारों में खोया था, तभी उसकी पत्नी ने झिझकते हुए उसे एक उपाय सुझाया। झिझकना मतलब संकोच करना। उसकी रामदीन की पत्नी ने उसको एक उपाय सुझाया। उपाय मतलब क्या? तरीका। उपाय सुनकर वह कुछ देर तक सोचता रहा, फिर एकाएक खुशी से उछल पड़ा। पत्नी का उपाय सुनकर रामदीन कुछ देर तक सोचता रहा, लेकिन थोड़ी देर में उसे उस सुझाव से बहुत खुशी हुई। अभी नेक्स्ट पैराग्राफ, साइड वाला पैराग्राफ देखो। अगली सुबह रामदीन ने अपने चारों बेटों को बुलाकर कहा, मैं और तुम्हारी माँ अब बूढ़े हो गए हैं। जब सुबह होती है तब रामदीन अपने चारों बेटों को बुलाता है और क्या कहता है कि अब मैं और तुम्हारी माँ बूढ़े, बूढ़े मतलब वृद्ध, ओल्ड हो गए हैं। हम दूर तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। तीर्थ यात्रा मतलब बच्चों पवित्र स्थान की यात्रा करते हैं ना, पिलग्रिमेज। रामदीन ने क्या कहा अपने बेटों से? हम दोनों किधर जा रहे हैं? तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। मैंने खेत में धन गाड़कर छिपा रखा है, यदि कोई ज़रूरत पड़े तो उसे निकालकर उपयोग कर लेना। जाते वक्त रामदीन ने अपने बेटों से क्या कहा? मैंने अपने खेत में, खेत मतलब फार्म में धन गाड़कर छुपाया है। धन मतलब क्या? संपत्ति। यदि कोई ज़रूरत पड़े, अगर आपको उस धन की ज़रूरत पड़े तो उसे निकालकर उपयोग कर सकते हो, ऐसा बताया। गड़े हुए धन की बात सुनकर बेटे खुश हो गए और उन्होंने अपने पिताजी को खुशी खुशी तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए कह दिया। जैसे रामदीन ने बताया बेटों को, वैसे बेटे कैसे एकदम खुश हो गए और उन्होंने अपने पिताजी को खुशी खुशी तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए कह दिया। बेटे मतलब एकदम खुश हो गए ना, इसलिए मना नहीं किया। वे मन ही मन खुश हो गए कि अब कुछ दिनों तक पिताजी का बंधन उन पर नहीं होगा। और बेटे एकदम खुश हो गए क्योंकि क्यों उनके ऊपर किसी का भी बंधन नहीं होगा, इसलिए। न्यू पैराग्राफ।
रामदीन के जाने के बाद कुछ दिनों तक तो कुछ सब सामान्य चलता रहा। रामदीन और उसकी पत्नी के जाने के बाद कुछ दिनों तक सब सामान्य मतलब साधारण, नॉर्मल चलता रहा। जब रामदीन और उसकी पत्नी तीर्थ यात्रा पर चले जाते हैं तो चारों बेटे आराम की ज़िंदगी जीते हैं। लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या होता है देखो, उसके बाद पास का धन और घर का धान्य समाप्त होने लगा। उनके पास जो धन था और घर का धान्य, धान्य मतलब अनाज, समाप्त होने लगा, खत्म होने लगा। अब चारों भाइयों को चिंता हुई। अभी चारों बेटों के, रामदीन के चारों बेटों को चिंता हो गई, टेंशन आया। अभी पास का धन जो पैसा था वो भी खत्म हो रहा है और घर का धान्य अनाज भी खत्म होने लगा है। उन्हें अपने पिताजी की कई बात याद आ गई और अब चारों भाइयों को चिंता हुई, जब हमारे पास का धान्य खत्म हो जाएगा तो हम आगे क्या खाएंगे। तो उन्हें अपने पिताजी की कई बात याद आई कि ज़रूरत पड़ने पर खेत में Gada Dhan निकाल लेना। तब उन चारों को यह बात याद आती है कि पिताजी ने तीर्थ यात्रा जाते समय कहा था कि मैंने खेत में क्या गाड़ के रखा है, धन गाड़ के रखा है, अगर आपको ज़रूरत पड़ी तो आप ले सकते हो। उन्होंने रात के समय खेत की खुदाई का काम आरंभ किया। जैसे ही उनको यह बात याद आई, उन चारों ने क्या किया, उन्होंने रात के समय नाइट में खेत की खुदाई, खुदाई मतलब खोदने का काम, डिग करने का काम करना आरंभ किया। आरंभ करना, शुरू करना, स्टार्ट करना। वे दो तीन रातें खेत को खोदते रहे, पर कहीं भी उन्हें गड़ा हुआ धन नहीं मिला। उनको गड़ा हुआ धन मिला क्या बच्चों? नहीं मिला। उन्होंने दो तीन रात तक खेत को खोदने का काम किया, लेकिन कुछ भी धन नहीं मिला। रात भर के परिश्रम से वे बहुत थक गए और इतना खेत खोदने का काम किया, बहुत परिश्रम, परिश्रम मतलब मेहनत, बहुत मेहनत किया, चारों बहुत थक गए। जब सुबह बहुत निराश और हताश होकर वे चारों अपने घर लौट रहे थे, तभी रामदीन के परम मित्र हरिनाथ ने पूछा, तुम सब थके हुए क्यों हो?
और जब सुबह मॉर्निंग में बहुत निराश और हताश हुए चारों, एकदम सैड हुए, वे चारों अपने घर की ओर लौट रहे थे। तभी रामदीन के परम मित्र, मतलब उनके पिताजी के परम मित्र का नाम क्या है? हरिनाथ। हरिनाथ मिले। हरिनाथ ने क्या पूछा चारों को? तुम सब थके हुए क्यों हो? कारण जानने के बाद हरिनाथ ने उन चारों को सलाह देते हुए कहा, और उन्होंने प्रश्न किया हरिनाथ ने, क्या प्रश्न किया, क्या सवाल पूछा? तुम सब थके हुए क्यों हो? और रीज़न सुनने के बाद हरिनाथ ने उन चारों को सलाह, सलाह मतलब क्या? एडवाइस। क्या एडवाइस दिया? तुम लोगों ने खेत तो खोद लिया है, अब उसमें बीज बो दो। अभी तुम चारों ने खेत तो खोद लिया है, डिग किया है, तो उसमें क्या करो? बीज बो दो, सीड लगाओ। चारों भाइयों के उदास चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई। मतलब चारों भाई एकदम खुश हो गए। उन्होंने हरिनाथ के कहे अनुसार ही किया। उन्होंने क्या किया चारों ने? जैसा हरिनाथ ने बताया, हरिनाथ कौन? उनके पिताजी के परम मित्र। चारों ने क्या किया? हरिनाथ के कहे अनुसार ही किया। नेक्स्ट पैराग्राफ। खेत में नन्हे नन्हे अंकुर निकल आए। बीज बोने के बाद उनके खेत में क्या हुआ? नन्हे नन्हे अंकुर निकल गए। अंकुर मतलब स्प्राउट आते हैं ना, मम्मी भिगा के रखती है मूंग वगैरह, तो दो दिन वैसे ही रखते हैं तो उसमें से स्प्राउट निकल आता है ना, तो उनको कोंपल भी कहते हैं। ऐसा कोमल कोंपल रहता है ना, वो वो निकल आए। उन चारों के मन में उत्साह जाग आया, मतलब हिम्मत जाग गई। वे निराई गुड़ाई करने लगे। निराई मतलब क्या बच्चों? निराई मतलब जो निरर्थक घास रहती है ना, निरर्थक घास फूस निकालना, मतलब जो घास किसी काम की नहीं है उसे निकाल कर फेंक देना। और गुड़ाई मतलब क्या? मिट्टी खोदकर भुरभुरित करते हैं ना, उसको हम लोग गुड़ाई कहते हैं। फसल बहुत अच्छी हुई, फसल एकदम खेत में अच्छी हुई। हरिनाथ काका को धन्यवाद देकर वे फसल को बाजार में बेचने के लिए ले जाने की तैयारी में जुट गए।
और हरिनाथ काका को धन्यवाद धन्यवाद क्यों दिया? शुक्रिया क्यों की दिया? क्योंकि अभी यह सब किसके कारण हुआ था? हरिनाथ काका ने कहा था इसलिए। तो हरिनाथ काका को धन्यवाद देकर वे फसल को बाजार में, मार्केट में बेचने के लिए ले जाने की तैयारी में जुट गए। उसी समय तीर्थ यात्रा से रामदीन और उसकी पत्नी लौट आए। और ठीक उसी समय तीर्थ यात्रा के लिए कौन गए थे? उनके माता पिता ना। तो तीर्थ यात्रा से रामदीन और उसकी पत्नी लौट आए। माता पिता के आते ही बेटों ने उनके चरण स्पर्श किए। चारों ने क्या किया? जैसे ही माता पिता को देखा वैसे चारों ने उनके चरण स्पर्श किए, प्रणाम किया मतलब। गाड़ी में लदे अनाज के बोरे देखकर रामदीन ने कहा, अब तुम्हें खेत में गड़े धन का राज समझ में आ गया होगा। जब रामदीन ने गाड़ी में रखे हुए वो अनाज के बोरों को, बोरे को देखता है, वो चारों को क्या कहता है? तुम चारों को समझ में आया होगा कि खेतों में कौन से धन गाड़ कर रखा हुआ था, राज आपको समझ में आया होगा। चारों ने सिर हिलाकर स्वीकार किया और कहा, हाँ पिताजी, अब हम यह भी समझ गए हैं कि जीवन में परिश्रम के बिना कुछ भी संभव नहीं है। परिश्रम से ही धन कमाया जा सकता है। मतलब उन्होंने क्या किया कि क्या बताया अपने पिताजी को कि पिताजी अभी हम लोगों को समझ में आ गया कि जीवन में परिश्रम मतलब मेहनत नहीं करेंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। तो बच्चों, आपको समझ में आया होगा ये लेसन। इस पाठ से हमें क्या सीख मिलती है? हमें अगर कोई भी चीज़ चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है? परिश्रम करना पड़ता है। मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। मेहनत करने वालों की सफलता, मेहनत करने वालों को सफलता कैसे ज़रूर मिलती है। और मेहनत ही हमारा सच्चा धन होता है। जीवन में मेहनती बनो। Thank you.